हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का adda247 nursing classes में। मैं विवेक कुमार शर्मा आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक जबरदस्त वीडियो। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि NORCET 7 2024 का पैटर्न कैसा रहने वाला है, कैसा रहेगा NORCET 7 का पैटर्न। चलिए तो बात करते हैं NORCET की। सबसे पहले NORCET क्या है, एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है जिसमें आप लोगों को जितने भी नर्सिंग ऑफिसर्स हैं, नर्सिंग एस्पिरेंट्स हैं, वो एम्स में जाने के लिए जो है ये एग्जाम आपका कंडक्ट करवाता है। अगर बात करें इस एग्जाम के बारे में तो इस एग्जाम का पैटर्न कैसा रहने वाला है ये बात हम लोग करने वाले हैं। देखिएगा, सबसे पहले तो मैं बात करूं तो ये एग्जाम जो है आप लोगों का NORCET का एग्जाम दो टर्म्स में या दो चरणों में होता है, दो स्टेप्स में होगा। इसके स्टेप्स कितने हैं? इसके दो स्टेप्स होंगे। एक इसका होगा प्री एग्जाम और फिर होगा उसके बाद में मेंस। प्री और मेंस दो स्टेप्स में आपको ये करना होगा। मतलब इसका एग्जाम कितने चरणों में होगा? दो चरणों में। फिर अगर बात करें, देखो प्री का पहले आपको बताता हूं प्री का जो पैटर्न है वो कैसा है, प्रीलिम्स का पैटर्न कैसा है। प्रीलिम्स का पैटर्न की अगर बात करूं तो टोटल क्वेश्चंस जो है वो number of total question, total जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे इसके अंदर कितने, 100, जिसमें से नर्सिंग के क्वेश्चन होंगे कितने, नर्सिंग के क्वेश्चन हैं इसमें 80, 80 क्वेश्चन जो है वो नर्सिंग सब्जेक्ट के हैं और 20 क्वेश्चन जो है, सॉरी 80 क्वेश्चन जो है वो किसके हैं, नर्सिंग सब्जेक्ट के, जबकि 20 सब्जेक्ट 20 क्वेश्चन किसके हैं, नॉन नर्सिंग के। नॉन नर्सिंग के जो है वो 20 क्वेश्चन हैं। कितने हैं, 20 क्वेश्चन किसके हैं, नॉन नर्सिंग के 20 क्वेश्चन हैं। बात करें अगर टाइमिंग की तो टाइम ड्यूरेशन आपको कितना मिलेगा, इन 100 क्वेश्चंस के लिए आपको टाइम ड्यूरेशन मिलता है टोटल 90 मिनट। कितने मिलेगी, टोटल 90 मिनट जो है आपको इसके लिए कंडक्ट मिलेगी इस प्रीलिम्स के लिए, प्री पेपर के लिए। और अब ये 90 मिनट में भी एक जो है इन्होंने एक गेम खेला हुआ है, क्या कि ये 5 सेक्शन में पेपर होगा। ये सेक्शन जो है, ये पेपर जो है वो 5 सेक्शंस में होगा। कैसे, मतलब 80 मिनट का, 18 मिनट का, 18 मिनट का एक सेक्शन होगा, सेक्शन ए, और उस सेक्शन ए के अंदर कितने क्वेश्चन आएंगे, 20 एमसीक्यू आएंगे। सेम ऐसा ही 18 मिनट का दूसरा सेक्शन होगा, सेक्शन बी, सेक्शन बी, और इसमें भी कितने क्वेश्चन आएंगे, 20 क्वेश्चन। सेम ऐसा ही 18 मिनट का सेक्शन सी होगा, सेक्शन सी, और उसमें भी कितने क्वेश्चन आएंगे, उसके अंदर भी 20 एमसीक्यू आएंगे। सेम ऐसा ही 18 मिनट का एक सेक्शन डी और फिर 18 मिनट का सेक्शन ई जो है, ऐसे पांच सेक्शन जो है वो कंडक्ट होंगे। और आप इसमें मेन बात यह है कि आपको 18 मिनट तक एक ही सेक्शन पर रहना होगा। मतलब आप जो है ये चेंज नहीं कर सकते कि भैया मुझे इस सेक्शन में मान लो क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं तो आप ए से बी पर नहीं जा सकते हैं। ये सबसे बड़ा एम्स ने जो है वो नया पैटर्न निकाला है। तो पैटर्न बिल्कुल नया है, याद रखिएगा। टोटल क्वेश्चन कितने हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, 100 एमसीक्यू है और 100 एमसीक्यू आपको 90 मिनट में करने होंगे। और 100 एमसीक्यू का पैटर्न मैं आपको बता चुका हूं, 18 18 18 18 मिनट के हिसाब से पांच सेक्शन होंगे और you can not change the sections, आप उन सेक्शंस को बदल नहीं सकते हैं। और उसके अलावा नेगेटिव मार्किंग जो है वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग भी यहां होगी। जब आप लोगों का प्री का एग्जाम निकल जाएगा तो फिर प्री में सेलेक्टेड, भाई क्वालिफाई का एक क्राइटेरिया बता देंगे ये लोग। जैसे मान लीजिए कि क्वालिफाई 90 परसेंटाइल पर इन्होंने मान लीजिए क्वालिफाई करवा दिया कि भैया 90 परसेंटाइल से पर जो भी आए हैं वो क्वालिफाई कर गए, लेकिन उसके बाद ये एक लिस्ट निकालेंगे जिसमें होगा क्या कि भैया ये जितने भी एक नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की क्या निकाल देंगे लिस्ट, कि ये कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल हो जाएंगे, ये कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल हो जाएंगे किसके लिए, फॉर मेंस के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और मेंस का एग्जाम देने के बाद में आपको जो है वो आपका मन पसंदीदा इंस्टीट्यूट हो सकता है एम्स दिल्ली, एम्स भुवनेश्वर, एम्स पटियाला, जो भी है एम्स, वो आपको जो है अलॉट किया जाएगा। तो उम्मीद है आप लोगों को ये जो नया पैटर्न है वो समझ में आ गया होगा। नया पैटर्न क्या है AIIMS NORCET का मैं आपको बता चुका हूं, प्री और मेंस में एग्जाम होगा। प्री एग्जाम की पैटर्न मैंने बता दिया, 100 क्वेश्चन होंगे, 90 मिनट में, 90 मिनट में आपको ये करने होंगे। उसके 5 सेक्शन होंगे, 18 मिनट का एक सेक्शन होगा और आपको एक सेक्शन में 20 एमसीक्यू करने होंगे और you can not change, आप उस सेक्शन को चेंज नहीं कर सकते हैं। तो पैटर्न बहुत थोड़ा सा समझने में आप हो सकता है आपको लगे दिक्कत, लेकिन मैंने यहाँ पर पूरा उसको एलोबरेट करके बता दिया है। तो इसी तरह और बहुत सारे कंटेंट के लिए आप फॉलो कीजिए adda247 nursing classes को और कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या आपको पूरा पैटर्न समझ में आ गया। Thank you so much, मिलते हैं आप लोगों से अगले पार्ट में। Thank you so much.